Sanskar Technical में आपका स्वागत है। मैं सजीत कुमार चौहान, जो टेक्निकल से रिलेटेड बराबर वीडियो बना रहा हूँ। तो भाई पॉलिटेक्निक की तैयारी के लिए कुछ आगे बढ़ते हैं और मैं आज से कुछ ऐसे चैप्टर्स की बात करना चाहूँगा जो एग्ज़ाम के लिए संभावित चैप्टर हैं। मतलब संभावित का मतलब होता है प्रायिकता, और जो चैप्टर्स एग्ज़ाम में आ भी सकते हैं और नहीं भी। तो ऐसे चैप्टर्स को सेंटर पर तो हम लोग नहीं पढ़ा पा रहे हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि ऐसे चैप्टर्स को मैं वीडियो के माध्यम से अपने इंस्टीट्यूट के बच्चे और अदर स्टूडेंट्स को भी मैं पढ़ाता जाऊँ, ताकि ये चैप्टर से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आप आसानी से बना सकें। तो आज का टॉपिक है रेशियो एंड Proportion, एक अच्छा चैप्टर है और मुझे लगता है इससे क्वेश्चन आने चाहिए। और एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है तो भाई बिहार पॉलिटेक्निक और यूपी पॉलिटेक्निक में तो क्वेश्चन खासकर बिहार में तो आता ही आता है, लेकिन झारखंड में ये संभावित चैप्टर है और यहाँ से संभावना होती है कि एग्जाम में आ भी सकता है और नहीं भी। तो इसलिए संभावित चैप्टर्स को मैं प्रयास कर रहा हूँ कि चैप्टर वन का ये पहला वीडियो की तरह मैं लगातार जितने भी संभावित चैप्टर्स हैं मैं उनका वीडियो लगातार डाल पाऊँ और आपको वो आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज अनुपात समानुपात अर्थात रेशियो एंड प्रोपोर्शंस। तो देखिए यहाँ क्या है कि आप देख रहे हैं कि यहाँ ए इस टू बी, मतलब आप ये समझ लो कि एक अनुपात है ए और बी का जो बराबर है सी और डी के। तो अगर ए और बी एक अनुपात और जो सी इस टू डी के बराबर हो तो उसे दोनों अनुपात अगर एक दूसरे के बराबर हो तो इसे समानुपात कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं A is to B proportion to C is to D. तो यहाँ पर एक समानुपाती का चिन्ह मैंने दिया है, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि ए और इस चीज़ों में किनको क्या कहते हैं। प्रथम पद है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, लेकिन बीच वाले ये दोनों पद मध्य पद कहलाते हैं। मतलब कि आप बी और सी जो बीच में देख रहे हैं ये मध्य पद है, जबकि ए और डी क्या कहलाता है, बाह्य पद, माने ये बाहर का पद कहलाता है और ये मध्य पद कहलाता है। अब इसके रिलेशन को देखने के लिए आप यहाँ आ जाएं और देखें ए इज टू बी, मतलब ए अनुपात बी जैसा कि बराबर था सी इज टू डी के, तो अगर आप इसको ब्रज गुणन करेंगे मतलब तिरछा तिरछी गुना करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो ए डी एक तरफ आ जाएगा और बी सी। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ए और डी क्या था, बाह्य पद था। तो आप देखिए कि बाह्य पद का गुणनफल एक तरफ आ जाता है और एक तरफ आ जाता है बीच के मध्य पदों का गुणनफल। इसका मतलब याद रखना है कि जो बाह्य पद होते हैं, मैंने पहला और अंतिम, उनका गुणनफल मध्य पदों के गुणनफल के बराबर होता है। आइए इसके कुछ अनुपात के सिस्टम को देखते हैं, फिर प्रश्न इससे रिलेटेड सॉल्व करेंगे। तो देखिए अब एक आता है मध्य समानुपाती। मध्य समानुपाती का मतलब होता है कि यदि मध्य पद समान हो जाए, तो आप यहाँ देख रहे हैं क्योंकि मैंने कहा था ये दोनों मध्य पद है, तो यहाँ पर आप देखिए कि मध्य पद बी यहाँ भी बी है, मतलब कि ये दोनों समान हो गए हैं, तो ए इज टू बी और फिर बी इज टू सी. ऐसे कंडीशन में आप इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ए बाई बी बराबर बी बाई सी होगा, और इसको सॉल्व करने पर आप देखेंगे कि बी स्क्वायर बराबर ए सी आ जाएगा, और स्क्वायर इस साइड आया तो बी बराबर रूट ए सी। आइए इसके कुछ रिलेटेड प्रश्न देखते हैं, और आज के लिए इंपॉर्टेंट होगा ये सात प्रश्न जो मैं रेशियो एंड Proportion से बता रहा हूँ। तो पहला क्वेश्चन क्या है, तो आपका पहला क्वेश्चन है 16 और 25 का मध्य, मध्य अनुपाती होगा। मतलब कि ऑटोमेटिक है कि भाई मध्य अनुपाती नहीं दिया हुआ है, इसका मतलब ये दोनों बाह्य पद है।
एक सिक्सटीन है और एक ट्वेंटी फाइव। तो ए इंटू सी मतलब कि यहाँ पर बाह्य पद कौन कौन हो जा रहे हैं, ए और सी। तो आपको क्या निकालना है, बी निकालना है, मतलब आप फार्मूला यूज कर सकते हैं बी बराबर अंडर रूट ए सी का। और जब आप इसको यूज करते हैं तो भाई बी बराबर under root sixteen into twenty five. और आप जानते ही हैं कि सिक्सटीन का कितना होता है तो फोर होता है, ट्वेंटी फाइव का फाइव होता है। That means आपका इसका मध्य अनुपाती आ गया बीस और बीस is the answer. तो इस तरह से आप ट्वेंटी निकाल लिए। अब आते हैं दूसरे प्रश्न में, जहां बोला जा रहा है नौ और सोलह का तृतीय अनुपाती होगा। अब ये क्या है तृतीय अनुपाती, इसको समझने का प्रयास कीजिए। देखिए यहाँ है क्या, ए इज टू बी और प्रोपोर्शनल टू, जैसा मैंने कहा था मध्य पद तो बी होगा और तृतीय अनुपात यहाँ सी हो जा रहा है। इसका मतलब कि आप ध्यान दें तो आप देखेंगे कि ए बाई बी बराबर बी बाई सी, जहाँ बी स्क्वायर बराबर ए सी आ रहा है। इसका मतलब अब इस फार्मूला को थोड़ा सा और तोड़ लेते हैं तो आप देखेंगे कि सी बराबर बी स्क्वायर बाई ए हो जाएगा, मतलब कि बी स्क्वायर बाई ए। अब आइए इस क्वेश्चन को डायरेक्ट सॉल्व करते हैं। अगर आपको ये पता होता तो जानते तृतीय अनुपाती निकालना है, मतलब सी बराबर बी स्क्वायर, बी स्क्वायर का मतलब सोलह का स्क्वायर और बटे ए, ए बराबर नौ, तो सोलह का स्क्वायर कितना होता है टू फाइव सिक्स, दो सौ छप्पन और बटे नौ, और यही इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि तृतीय अनुपाती में आपने क्या किया, तीसरा नंबर आपको निकालना था जिसके लिए मध्य पद समान हो जाएंगे, तो ए बाई बी बराबर बी बाई सी, तो that means B square बराबर और ए बरा ए इंटू सी बराबर बी स्क्वायर, इसलिए ए सी में से आप ए को रख दीजिए क्योंकि प्रथम पद आपको दिया हुआ है, तो तृतीय पद equal to B square by A, और इसको सॉल्व करके आप ज्ञात कर सकते हैं आसानी से। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जहां पर बोल रहा है पहला पद दिया हुआ है, दूसरा तीसरा पद भी दिया हुआ है और चतुर्थ अनुपाती मतलब चौथा पद ज्ञात करना है। That means आपको साफ समझ में आ रहा है कि यहाँ ए बाई बी बराबर B by sorry C by D, क्योंकि यहाँ चारों पद हैं इसलिए सी बाई डी ले लीजिए, और मध्य अनुपाती अलग अलग हो जाएंगे चारों पद क्योंकि चार पद में तीन पद दिया हुआ है। अब खुद सोचिए आपको क्या निकालना है, आपको डी निकालना है। आप जानते ही थे फार्मूला ए डी माने बाह्य पदों का गुणनफल मध्य पद बी और सी के गुणनफल के बराबर होता है, और चूंकि डी निकालना है तो डी बराबर आपका रिजल्ट क्या आएगा, B into C by A, मतलब कि बी और सी के गुणनफल और ए को नीचे भेजना है। तो चलिए भाई बी और सी क्या है, तो आप देख ही रहे हैं फोर्टी फाइव और ट्वेंटी है, तो फोर्टी फाइव और ट्वेंटी और पहला पद क्या है तो पंद्रह है, और पंद्रह को आपने नीचे भेजा तो ये आपका चतुर्थ अनुपाती मतलब डी निकलेगा, और फिफ्टीन से कट गया तीन बार में, और आप जान रहे हैं सिक्सटी, इसका मतलब कि चतुर्थ अनुपाती ज्ञात कितना हो गया सिक्सटी, तो sixty is the right answer, ये आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से आप इसको फाइंड आउट कर सकते थे।
आइए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। आप देख रहे हैं अगले प्रश्न थोड़े से हटकर हैं। अब यहाँ पर ए अनुपात B two is to three दिया हुआ है, B is to C four is to five दिया हुआ है और C is to D ten is to nine दिया हुआ है। ए इस टू डी निकालना है, मतलब ए आपका यहाँ है और डी कहाँ है भाई, तो डी लास्ट में है। तो सबसे पहले मैं इन दोनों को इक्वल करना चाहूँगा। अब ध्यान दें, यहाँ बी का वैल्यू क्या है, तो बी का वैल्यू थ्री है और यहाँ बी का वैल्यू क्या है, फोर। यहाँ पर आप ध्यान दें कि दोनों में कॉमन क्या है। पहले इन दोनों में कॉमन वर्ड बी है, क्योंकि इसमें ए इस टू बी है और इसमें बी इस टू सी। तो इन दोनों को कॉमन करने के लिए आपको क्या करना होगा, इसके बी का वैल्यू कितना है तीन और इसके बी का वैल्यू चार। इन तीन और चार को बराबर माने एलसीएम लेंगे तो आपका आ जाएगा बारह, मतलब आप बारह रखकर कॉमन कर सकते हैं। तो आइए भाई, इसको बारह करने के लिए क्या करना होगा, तो भाई इसको तीन को कितने से गुना करना पड़ेगा बारह के लिए, चार से, अर्थात दोनों को चार से गुना कीजिए। तो अब ए इस टू बी हो गया आपका, चार से गुना किए हैं तो एट और इसको चार तिया बारह, मतलब एट इस टू ट्वेल्व। और उसी तरह से इसको भी बारह करना था तो तीन से गुना करना पड़ा, मतलब बी इस टू सी कितना हो गया भाई, तो अब तीन से गुना किए तो ये हो गया बारह इस टू, और इसमें कितना से गुना किए हैं तो चार से, तीन से, तो तीन से चार गुना किए तो, तो बारह हो गया, तो तीन से गुना किए तो पंद्रह। ये देखिए अब एक, एक मिलाकर अगर सीरीज में रखा जाए तो A is to B is to C आपका निकल चुका है आठ अनुपात बारह अनुपात पंद्रह। अब क्या करना है भाई, तो इसके बाद आपको सी इस टू डी अलग से दिया हुआ है दस और नौ। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर पंद्रह है और यहाँ दस है, तो दस और पंद्रह का आप एलसीएम निकालेंगे तो मेरे ख्याल से तीस आएगा। तीस लाना है, मतलब दोनों को तीस बनाना है। तो तीस बनाने के लिए क्या करेंगे, पंद्रह को दो से, इसका मतलब सबको दो से गुना कर दीजिए, तो आठ दूनी सोलह और बारह दूनी चौबीस और पंद्रह दूनी तीस, ये तीस बन गया। और इनको तीस बनाने के लिए कितना से गुना होगा, तो आपको तीस बनाने के लिए तीन से गुना करने का होगा, तो तीस, इसका मतलब ये तीस, और इसको तीन से करते हैं तो कितना होता है, तो नौ तिया सत्ताईस। अब ध्यान दीजिए, ये ए है, ये बी है, ये सी है, सी तो तीस अभी भी हो गया और ये डी है। आपको क्या चाहिए, A is to D, A कितना है सोलह और डी कितना है सत्ताईस। इसका मतलब ए इस टू डी अगर आप देखें तो एक सोलह है और एक सत्ताईस है। और अगर ये कुछ कटता हुआ टर्म रहता तो आप काट के भी आंसर दे सकते थे, अर्थात आपका आंसर हो गया है सोलह अनुपात सत्ताईस। तो कैसे किया गया, तो ध्यान दीजिएगा, पहला वाले में हम लोग क्या किए, तो पहले वाले में ए बी और बी सी इन दोनों के अनुपात में बी का जो कॉमन वर्ड था, बी इसमें तीन था, इसमें चार था, उसका एलसीएम निकाले तो भाई बारह आया। तो दोनों जगह बी को बारह करने के लिए हम लोग प्रयास किए कि इसको कितना से चार से गुना करके बारह कर सकते थे, इसको तीन से गुना कर कर, और इस तरह से हम लोगों ने A is to B is to C ज्ञात कर लिया। और उसके बाद A is to B is to C से सी is to D में कॉमन क्या था, तो यहाँ पर आप देखें कि सी दोनों में कॉमन वर्ड था, जहाँ एक पंद्रह था एक दस था, पंद्रह और दस का एलसीएम निकाले तीस, और प्रयास किए कि दोनों जगह तीस किया जाए। तो इसको तीस करने के लिए दो से हम लोगों ने मल्टीप्लाई किया, आठ दूनी सोलह, बारह दूनी चौबीस, पंद्रह दूनी तीस, और इसको तीन से करना पड़ा तो ये तीस और सत्ताईस हो गया। इस तरह से सी कॉमन हो गया और अब तीनों रेशियो हमें पता, चारों कह, कह सकते हैं पता हो गया, ए सोलह, बी चौबीस और सी तीस और डी सत्ताईस, और जो भी रेशियो आपसे पूछा जाए आप उसका उत्तर दे सकते हैं। तो इस तरह से ये प्रश्न भी आपको समझ में आ गया होगा इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है। अब इसके आगे बढ़ते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कह रहा है कि एक सौ पचास रुपये को two is to three is to five में विभक्त करने कर सबसे बड़ा भाग होगा। तो सबसे बड़ा भाग तो भाई पांचवा हिस्सा जो होगा वो होगा। नियम कहता है कि जो भी हिस्सा आपको निकालना है, चूंकि बड़ा हिस्सा निकालना है तो पाँच ऊपर रख दीजिए क्योंकि सबसे बड़ी संख्या पाँच है, अगर छोटा हिस्सा होता तो दो होता, और नीचे इन तीनों का योग, जितने भी अनुपात होते हैं उनका योग नीचे बैठाना पड़ता है। तो नीचे ये तीनों जोड़कर आप देखेंगे दस आएगा और कुछ नहीं करना, ये जीरो से जीरो कट गया और पंद्रह से पाँच को गुना किए पचहत्तर, इसका मतलब इसको विभक्त करने पर सबसे बड़ा जो भाग आएगा वो पचहत्तर रुपये होगा। आंसर कंप्लीट है, काफ़ी आसान है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तो तीन अनुपात दिए गए हैं, एक थ्री इस टू फाइव, एक सिक्स इस टू नाइन और एक फाइव इस टू टू, और इसका एक मिश्रित अनुपात पूछा जा रहा है। याद रखेंगे ए इस टू बी कभी भी दिया रहे, उसके बाद कोई दूसरा अनुपात सी इस टू डी दिया रहे और तीसरा अनुपात ई इस टू एफ दिया रहे और मिश्रित अनुपात पूछा जाए तो ये तीनों को एक जगह कर दें, मतलब कि A into C into E को ऊपर रख दें और उसके नीचे में B into D into F को रखें, इसे मिश्रित अनुपात कहते हैं। तो ठीक इसी तरह से अगर आप यूज करेंगे तो आप देखेंगे कि three into six into five ऊपर हो जाएगा और नीचे में five is to nine is to two नीचे हो जाएगा और ये फाइव इस फाइव से कट गया और थ्री से आप देख रहे हैं ये थ्री बार में और ये जो है ये टू है तो टू से थ्री बार में, that means three is to three, मतलब ये अनुपात वन इज टू वन हो जाएगा, मतलब इसका मिश्रित अनुपात वन इज टू वन है। ये सही आंसर होगा वन इज टू वन. आगे बढ़ते हैं और लास्ट प्रश्न की ओर। तो भाई चलिए लास्ट प्रश्न क्या है, A is to B equal to five is to seven और B is to C equal to four is to three, A is to B is to C. ये तो आपको पता ही है, जैसा मैंने पहले भी बनाया था। आप देख रहे हैं ए और बी में बी कॉमन आपको दोनों में दिखेगा, इसमें बी कितना है तो बी सात है, इसमें बी कितना है चार है, तो सात और चार का एलसीएम लीजिए तो सात चौक अट्ठाईस, इसका मतलब इसको चार से गुना करना होगा, तो इसका मतलब ए इज टू बी चार से गुना करते, इसको चार से गुना करते हैं तो पाँच चौक बीस और सात चौक अट्ठाईस, और उसी तरह से इसमें क्या करना होगा, तो इसमें दोनों में सात से गुना करना होगा, तो सात चौक अट्ठाईस जो आ चुका है और सात या इक्कीस, मतलब सी हो जाएगा ट्वेंटी वन, क्योंकि इन दोनों को सात से गुना किए और इन दोनों को चार से, तो आपका A is to B is to C का रेशियो मिल गया है twenty is to twenty eight is to twenty one, और ये इसका आंसर हो जाएगा ये तीनों रेशियो का। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि ये अनुपात समानुपात के क्वेश्चंस कैसे बनाए जाते हैं। तो हो सकता है कि इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पॉलिटेक्निक में आ सकता है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।